Hello everyone, welcome back to this channel JR Mantra. I hope कि आप सब अच्छे होंगे। I hope कि आप सब अपने lesson plan बना रहे होंगे। तो अगर आप math lesson plan बना रहे हो, मीन्स गणित पाठ योजना बना रहे हो और आपको कोई भी डिफ़िकल्टी हो रही है, सो don't worry. आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम किस तरीके से बनाएंगे गणित पाठ योजना। और आज का हमारा टॉपिक होगा घातांक। इसके पहले मैंने आपको वर्ग और वर्गमूल पर टॉपिक प्रोवाइड किया हुआ था lesson plan का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये lesson plan.
सबसे पहले यहाँ पर आप लिखेंगे क्लास, आपका जो भी क्लास होगा आप क्लास लिखेंगे। तो ये क्लास एट्थ का टॉपिक है, आप इसे सिक्स सेवन एट नाइन में पढ़ा सकते हैं। फिर आपका lesson plan नंबर, आपका जो भी lesson plan नंबर होगा यहाँ पर आप फिल करेंगे। Then है आपका पीरियड, आपकी क्लास का जो भी पीरियड होगा आप फिल करेंगे। Then आपका आता है विषय, विषय में होगा आपका गणित। Then आता है आपका स्कूल, आपकी टीचिंग जिस स्कूल में लगी होगी आप उस शिक्षण संस्थान का नाम लिख लीजिएगा। Then है आपका डेट, डेट में आप लिखेंगे आपकी टीचिंग स्टेट को होगी, आप डेट लिखेंगे। नेक्स्ट है आपका अवधि या ड्यूरेशन, आपकी टीचिंग जितने भी मिनट की होगी आप मिनट लिखेंगे। इसके बाद आता है आपका टॉपिक और आज का टॉपिक है घातांक।
Then आता है आपका सामान्य उद्देश्य या जनरल ऑब्जेक्टिव्स। ये क्या होता है, आपका जो math lesson plan है ये पढ़ाने से आप बच्चों में क्या-क्या चीज़ें डेवलप करते हैं, इसे हम कहते हैं सामान्य उद्देश्य या जनरल ऑब्जेक्टिव्स। तो इसमें देखिए कुछ आपके पॉइंट्स दिए हुए हैं। छात्रों में गणित विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना, दैनिक जीवन में गणित के आवश्यक नियमों से बालक को अवगत कराना, बालकों में चिंतन एवं तर्क शक्ति या विधि से निरीक्षण एवं निर्णय लेने का अभ्यास कराना, छात्रों को व्यावसायिक रूप से गणित का ज्ञान देना, छात्रों को गणित की दैनिक जीवन में उपयोगिता को समझाना। तो ये आपके कुछ हो गए पॉइंट्स। इसके बाद हम देखते हैं आगे आपका विशिष्ट उद्देश्य या स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स। ये क्या होता है, आपका जो आज का टॉपिक है घातांक, तो ये पढ़ाने से आप बच्चों में क्या चीज़ें डेवलप करेंगे, इसे हम कहते हैं स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स। तो ये देख लीजिए, इसमें छात्र एवं छात्राएं घातांक के बारे में जान सकेंगे, ठीक है, ये आप इसमें लिखेंगे। अब आपका नेक्स्ट आता है शिक्षण सहायक सामग्री। ये क्या होता है, आपकी टीचिंग के टाइम जो चीज़ें आपको हेल्प करती हैं टीचिंग में, जैसे चार्ट, चौक, डस्टर, लपेट, श्यामपट्ट, पॉइंटर एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ आपकी हो जाती हैं शिक्षण सहायक सामग्री में या टीचिंग एड्स में। अब हम आगे देखेंगे, आगे आपका प्रीवियस नॉलेज। प्रीवियस नॉलेज क्या होता है, आपका पूर्व ज्ञान। आप बच्चों को कोई भी टॉपिक पढ़ाते हैं तो हमेशा उनको पूर्व ज्ञान से रिलेट करते हैं ताकि बच्चों को आसानी हो समझने में, उन्हें कोई भी डिफ़िकल्टी ना हो आपकी इस टॉपिक को समझने में। तो यहाँ पर देखिए छात्र घातांक के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं, आप बच्चों से यहाँ पर एक्सपेक्ट करते हैं। Then आपका आता है इंट्रोडक्शन या प्रस्तावना। प्रस्तावना में देखिए आप बच्चों से कुछ इजी क्वेश्चन पूछते हैं जो बच्चों के पूर्व ज्ञान से संबंधित हो, और आगे आपका आगे जो आएगा क्वेश्चन आपका लास्ट वाला, उसमें आपका समस्यात्मक होना चाहिए क्योंकि बच्चे आंसर नहीं कर पाएंगे, जो कि आपका उद्देश्य कथन होगा। यहाँ पर देखिए आप सबसे पहले प्रश्नोत्तर विधि का प्रयोग करेंगे, क्योंकि यहाँ पर आप प्रश्न पूछेंगे, बच्चे उसका उत्तर देंगे, मीन्स यहाँ पर क्वेश्चन आंसर मेथड का यूज़ होगा। तो इसमें देखिए आपके कुछ कॉलम्स दिए हुए हैं, इसमें आप क्वेश्चन पूछेंगे। आप क्वेश्चन पूछेंगे सौ क्या है, तो बच्चे कहेंगे एक संख्या है। अब आप क्वेश्चन पूछेंगे संख्या सौ को किस रूप में और लिखा जा सकता है, तो बच्चे कहेंगे दस गुणे दस। इसके बाद यहाँ पर देखिए मीन्स दस का स्क्वायर। अब देखिए दस के स्क्वायर में दो क्या है, तो यहाँ पर बच्चे मौन हो जाएंगे, आंसर नहीं कर पाएंगे। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका स्टेटमेंट ऑफ टॉपिक मीन्स उद्देश्य कथन। बच्चों आज हम सब घातांक के बारे में अध्ययन अध्यापन का कार्य करेंगे। तो ये I hope कि आपको ये दोनों पेज समझ में आए होंगे कि किस तरीके से आपको स्टार्टिंग करनी है अपने lesson plan की। अब देखिए आगे है आपका प्रस्तुतिकरण या प्रेजेंटेशन। आप बच्चों को किस तरीके से अपने इस टॉपिक को प्रेजेंट करते हैं, कितने पार्ट्स में डिवाइड करते हैं अपने इस टॉपिक को, और कौन-कौन से मेथड, टीचिंग मेथड का यूज़ करते हैं, आप किस तरीके से बच्चों से क्वेश्चन करते हैं, विकासात्मक प्रश्न, बोध प्रश्न किस तरह से आप करते हैं, ब्लैक बोर्ड वर्क कैसे करते हैं, मूल्यांकन कैसे करते हैं बच्चों का, ये सारी चीज़ें आपकी प्रस्तुतिकरण में आ जाएंगी। तो यहाँ पर आपका देखिए कुछ कॉलम्स दिए हुए हैं, serial number, teaching point, pupil teacher activities, student activities, teaching method, evaluation and black board work. इसमें देखिए टीचिंग पॉइंट्स में आपका शिक्षण बिंदु है। आप बच्चों को अपने इस टॉपिक को कुछ पार्ट्स में डिवाइड करेंगे ताकि बच्चों को खंडों खंडों में कुछ पार्ट्स पार्ट्स में डिवाइड करके बच्चों को आप नॉलेज दे सकें। तो यहाँ पर देखिए आप सबसे पहले बताएंगे घातांक के नियम के बारे में कि घातांक के नियम क्या हैं। आप इसमें विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे, घातांक के बारे में आप क्या जानते हैं। तो यहाँ पर देखिए बच्चे आंसर नहीं कर पाएंगे, मौन रहेंगे। यहाँ पर प्रश्नोत्तर विधि का प्रयोग कर रहे थे। अब आप व्याख्यान विधि का प्रयोग करते हुए स्पष्टीकरण देंगे, ठीक, बच्चों को एक्सप्लेन करेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए आप किस तरीके से एक्सप्लेन करेंगे। यदि किसी पूर्ण संख्या ए को एन बार गुणा किया जाता है तो गुणनफल ए का एन घात प्राप्त होता है, ठीक, जिसको संकेत में ए की पावर क्या लिखेंगे, एन से सूचित किया जाता है। ए की पावर एन को ए का आधार तथा एन को घातांक कहते हैं, ठीक है। ए की पावर एन में जो ए है वो आपका आधार है, जो एन है आपका क्या है, घातांक है। जैसे आप इसमें लिखेंगे तीन की पावर पाँच, ठीक है, इसमें क्या है, आधार आपका तीन होगा और जो आपकी घात होगी, जो आपकी पावर होगी वो होगी आपकी पाँच। इसमें देख लीजिए टेन की पावर आप फोर लिखे हैं तो टेन इसमें क्या होगा, बेस होगा, और आपका फोर क्या होगा, यहाँ पर घातांक होगी, ठीक है, मीन्स पावर हो गई इसकी। तो ये आपका इस तरह से एक्सप्लेनेशन हो जाएगा और आप बोध प्रश्न करेंगे, आप क्वेश्चन पूछेंगे ए की पावर एम में ए क्या है, एम क्या है, टेन की पावर फाइव में घातांक क्या है इसमें, बच्चे इसका आंसर करेंगे, ठीक है। अब हम आगे देख लेते हैं, आगे है आपका शिक्षण बिंदु सेकंड। आप दूसरे शिक्षण बिंदु में क्या बताएंगे, समान आधार वाली संख्याओं का गुणनफल आप बताएंगे। इसमें आप विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे, टू की थ्री और इंटू टू की पावर फोर का मान कितना होगा, तो बच्चे आंसर नहीं कर पाएंगे, प्रश्नोत्तर विधि का आप प्रयोग करेंगे। अब आप स्पष्टीकरण का विधि का प्रयोग करते हुए बच्चों को एक्सप्लेन करेंगे। आप देख लीजिए किस तरीके से एक्सप्लेन होगा इसमें। एक ही आधार वाली जब दो या दो से अधिक संख्या को आपस में गुणा किया जाता है तो घातांकों को आपस में जोड़ दिया जाता है, ठीक है। जैसे ए की पावर एन है इंटू ए की पावर एन है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए की पावर एम प्लस एन हो जाएगा। इस तरीके से आप बच्चों को फॉर्मूला बताएंगे। इसके बाद आप इसका एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे ब्लैक बोर्ड पर, तो ये सारे आपके ब्लैक बोर्ड वर्क होते रहेंगे। यहाँ पर देखिए, आप जब भी एक्सप्लेन कर देंगे बच्चों को, आप इसको देख लीजिए, यहाँ पर टू की पावर फाइव, टू की पावर फोर इंटू में है, तो यहाँ पर हो गया आपका टू की पावर नाइन। इस तरीके से आप बच्चों को समझाएंगे, एक्सप्लेनेशन देंगे, ब्लैक बोर्ड पर लिख के बताएंगे। अब आप क्या करेंगे, बोध प्रश्न करेंगे। यहाँ पर आप जो भी एक्सप्लेनेशन देते रहेंगे उसमें से उस एक्सप्लेनेशन के एंड के बाद आप उसमें से क्वेश्चन पूछेंगे ताकि बच्चों को आप इवेलुएट कर सकें। यहाँ पर देखिए आपका ऊपर क्या है कॉलम, इवैल्यूएशन मीन्स मूल्यांकन। आप बच्चों को इवेलुएट कर सकें कि उनको समझ में आ रहा है या नहीं। अब देखिए आगे आपका थर्ड टीचिंग पॉइंट, इसमें आप समान आधार वाली संख्याओं का विभाजन बताएंगे, ठीक है, किस तरीके से हम इसको विभाजित करेंगे। विकासात्मक प्रश्न में आप यहाँ पर टू की पावर फोर बाई टू की पावर टू का मान क्या होगा, बच्चे आंसर नहीं कर पाएंगे। अब आप स्पष्टीकरण विधि के द्वारा क्या करेंगे, स्पष्टीकरण देंगे। माना दो समान आधार वाली संख्या ए और ए है, ठीक है, जिसकी घात m और n है, इसका विभाजन क्या होगा, सूत्र a की पावर m by a की power n equal to a की पावर m minus N. इस तरीके से आप बच्चों को एक्सप्लेन करेंगे ब्लैक बोर्ड पर कुछ एग्जाम्पल के साथ, आप बच्चों को सॉल्व करके बताएंगे कि किस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे, ये बच्चे आसानी से समझ सकेंगे, ठीक। अब आप क्या करेंगे, बोध प्रश्न करेंगे, बच्चों से क्वेश्चन पूछेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया, जितने भी एक्सप्लेनेशन आपके एंड होते रहेंगे उसमें से आप कुछ क्वेश्चन पूछते रहेंगे ताकि आप बच्चों को क्या कर सकें, इवेलुएट कर सकें।
अब देखिए आगे आपका श्यामपट्ट सारांश है। इसमें देखिए श्यामपट्ट सारांश मैंने आपको बताया, जितने भी एग्जाम्पल, जितने भी फॉर्मूला आप बच्चों को एक्सप्लेन करेंगे वो सारे आप ब्लैक बोर्ड पर लिखते चलेंगे ताकि बच्चों को और भी आसानी से समझ में आ सके। तो यहाँ पर देखिए ये आपका ब्लैक बोर्ड वर्क है, लास्ट में ये आपके फॉर्मूले लिखे हुए हैं और एग्जाम्पल सहित लिखा हुआ है। तो आप क्या करेंगे, श्यामपट्ट सारांश में छात्राध्यापक सारांश को श्यामपट्ट पर लिखेंगे और बच्चे श्यामपट्ट पर प्रदर्शित लेखन अपनी पुस्तिका पर लिखेंगे, ठीक है। जिस वक्त बच्चे अपनी नोटबुक में नोट कर रहे होंगे उस वक्त आप क्या करेंगे, क्लास में राउंड लगा के निरीक्षण कार्य करेंगे, मीन्स इंस्पेक्शन वर्क करेंगे, ताकि बच्चों को आप देख सकें कि बच्चे लिख रहे हैं सारे कि नहीं। क्लास में आप राउंड लगाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया। इसके बाद आप देख रहे हैं जो सेकंड कॉलम होगा लास्ट से, इसमें आप देख रहे हैं पुनरावृत्ति के प्रश्न हैं। आप अभी तक जितना भी एक्सप्लेन किए हैं उसमें से आप कुछ क्वेश्चन पूछेंगे ताकि आप बच्चों को इवेलुएट कर सकें कि उनको समझ में आया आपका टॉपिक कि नहीं। आपने अपने इस टॉपिक को कुछ पार्ट्स में डिवाइड किया था, उस पार्ट्स के जो प्रत्येक आपके पार्ट्स थे, प्रत्येक खंड में जो भी आपके शिक्षण बिंदु थे उसमें से आप बोध प्रश्न पूछ रहे थे। अब आपका जब कंप्लीट हो जाएगा पूरा आपका टॉपिक, अब आप बच्चों से पुनरावृत्ति के प्रश्न पूछेंगे। मीन्स आप अपने टॉपिक में कहीं से भी क्वेश्चन पूछेंगे और बच्चे उसको सॉल्व करेंगे, उसका आंसर देंगे और आप बच्चों को क्या करेंगे, इवेलुएट कर सकेंगे, मीन्स उनका मूल्यांकन कर सकेंगे। अब आप देखिए लास्ट में आपका गृह कार्य मीन्स होमवर्क, आप आपका जो आपका ये टॉपिक है वो एंड होने के बाद आप बच्चों को होमवर्क दे देंगे। इसमें देखिए ये आपका होमवर्क है, आप बच्चों को दे देंगे। आई होप कि आपको ये lesson plan समझ में आया होगा, आपके लिए इजी लगा होगा। आपका जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वो होगा भाज्य, अभाज्य व सहभाज्य संख्याएं। आई होप कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा, आपके लिए इजी रहा होगा। अगर आपको थोड़ा सा भी हेल्प मिली हो मेरे इस टॉपिक से तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स में शेयर करिएगा और प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much guys for watching this video. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।